दूसरे function होता है interval interval मतलब कि हर एक जो भी हमें पर timing दिए एक सकेंड दो सकेंड तीन सकेंड मिलिसेंड पर एक सकेंड में यह फंक्षन को कॉल करेगा हर एक सकेंड में हर एक सकेंड में function को कॉल करेगा और क्या काम कर रहा है तो particular इस program को run करेंगे तो हमें output में date दिखाई देगी यहां भी clock तो यहां पर clock आ रही है क्योंकि यहां पर function जो कहा गया है time string है local time string यहां पर local time string अभी इतना हो रहा है तो दिख रहा है तो इससी continue watch चलती रहेगी हर एक सकेंड में यह चैप कर रहा है हर एक सकेंड में इस value को कॉल कर रहा है तो interval का यह काम होता है